हेलो नमस्कार बच्चों। आज साइंस के सेकंड चैप्टर का जो भी रिटर्न वर्क या थोड़ा सा हमारा इन ये इंटेक्स क्वेश्चन जो रह गए हैं, मतलब जो भी हमारे चैप्टर के एक्सरसाइज वाले क्वेश्चंस रह गए हैं, या एक वो लिखवाना है, मैं ब्राइन वाला बोल रहा हूँ मैं, हाँ सोडियम हाइड्रोक्साइड वाला जो है टॉपिक लिखवाना है। तो बच्चों बस दो तीन चीजें हैं वो लिखवा के, आज की वीडियो थोड़ी छोटी है, ठीक है, वो करवाना है। इसके बाद आपका सेकंड चैप्टर खत्म हो जाएगा, फिर हम नए सिरे से बच्चों सिक्स चैप्टर बायोलॉजी का शुरू करेंगे और बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, करने में मजा आएगा। लेकिन आज की क्लास भी इंपॉर्टेंट है, ऐसा ऐसा मत सोचना कि आज की क्लास इंपॉर्टेंट नहीं है, आज भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक चलेगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता दूं, आज की क्लास के साथ आपको एक क्लास और मिलेगी, वो होगी एसएसटी की क्लास। लेकिन एसएसटी की क्लास नहीं है ये, ये सिलेबस क्लास है। कौन सी है? ठीक है, सिलेबस क्लास है, ठीक है जी, सिलेबस क्लास है ये। अच्छा, तो सिलेबस क्लास क्या कि इसमें आपको सारा सिलेबस बताया गया है कि आखिरकार आपके टेंथ में कौन-कौन से चैप्टर हैं, कितने इंपॉर्टेंट हैं, कैसे कैसे सारी चीज़ें एक साथ जुड़ी हुई हैं, कौन से चैप्टर पढ़ने हैं, कौन से चैप्टर नहीं पढ़ने हैं, वो सारी चीज़ें भाई इसमें, क्योंकि कोर्स हमेशा चेंज होता रहता है और आपको पता ही है कि इसमें कभी कोई चैप्टर हट जाता है, कभी कोई चैप्टर जुड़ जाता है, ठीक है। 2010 ही एक ऐसा ईयर रहा था आखिरी जिसमें पूरी पूरी बुक आती थी, लेकिन 2010 के बाद हमेशा कोई ना कोई चैप्टर हटता या जुड़ता रहा है, ठीक है। तो वो आपको बता दिया जाएगा। ये आज साइंस की क्लास के साथ ये एक क्लास आपको और मिलेगी, ठीक है। तो दो क्लासें अपलोड की जाएंगी और आपको ये देखना है, ठीक है बच्चों। तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं साइंस में। तो पहले मैं बच्चों मैं आपको लिखवाने जा रहा हूं, ठीक है, वही जो मैंने सोडियम हाइड्रोक्साइड वाला टॉपिक करवाया था मैंने, ठीक है, तो वो आप लोग लिख लीजिए, मैं उसको लिखवा देता हूं। चलिए पहले हिंदी वाले लिखेंगे, सोडियम हाइड्रोक्साइड हिंदी वाले लिखेंगे। लिखिए, इसका साधारण नाम कास्टिक सोडा है, इसका साधारण नाम कास्टिक सोडा है। यह यह सोडियम हाइड्रोक्साइड के नाम से जाना जाता है, यह सोडियम हाइड्रोक्साइड के नाम से जाना जाता है, यह सोडियम हाइड्रोक्साइड के नाम से जाना जाता है। इसको बनाने के लिए, इसको बनाने के लिए हमें इलेक्ट्रोलाइसिस प्रोसेस का इस्तेमाल करना पड़ता है। हमें इलेक्ट्रोलाइसिस, जिसे हम लोग विद्युत अपघटन कहते हैं, इलेक्ट्रोलाइसिस मत लिखना, हिंदी हिंदी में लिखना विद्युत अपघटन। ये मैंने आपको फर्स्ट चैप्टर में भी पढ़ाया है ना। विद्युत अपघटन प्रक्रिया का इस्तेमाल करना होता है, विद्युत अपघटन प्रक्रिया का इस्तेमाल करना होता है, जिसमें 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 जल और सोडियम क्लोराइड का विलयन, जिसमें जल और सोडियम क्लोराइड का विलयन होता है, जिसमें जल और सोडियम क्लोराइड का विलयन होता है तथा तथा उसमें दो इलेक्ट्रोड लगाए जाते हैं, तथा उसमें दो इलेक्ट्रोड लगाए जाते हैं, जिसमें एनोड जिसमें एनोड धनात्मक होता है, जिसमें एनोड धनात्मक होता है, जबकि कैथोड ऋणात्मक होता है, जबकि कैथोड ऋणात्मक होता है, जबकि कैथोड ऋणात्मक होता है, कैथोड ऋणात्मक होता है। ठीक है। जब यह विद्युत अपघटन प्रक्रिया शुरू की जाती है, जब यह विद्युत अपघटन प्रक्रिया शुरू की जाती है, तब तब जल में मिला NaCl, तब जल में मिला NaCl, NaCl sodium hydroxide बनाता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाता है, जो कैथोड के नीचे बनता है, जो कैथोड के नीचे बनता है, जो कैथोड के नीचे बनता है, तथा तथा जिनसे क्लोरीन और हाइड्रोजन गैस निकलती है, तथा जिनसे क्लोरीन और हाइड्रोजन गैस निकलती है, जो एनोड तथा कैथोड से बाहर निकल जाते हैं, जो एनोड तथा कैथोड से बाहर निकल जाते हैं। ठीक है ना। तो क्लोरीन किससे निकलेगा? एनोड से, क्योंकि पॉजिटिव है। और कैथोड किससे निकलेगा? वो सॉरी, हाइड्रोजन किससे निकलेगा? कैथोड से, क्योंकि नेगेटिव है। ठीक है। और इसी प्रक्रिया को, और इसी प्रक्रिया को क्लोर एल्कली प्रक्रिया कहा गया, और इसी प्रक्रिया को क्लोर एल्कली प्रक्रिया कहा गया। ठीक है। इंग्लिश वाले लिखो, इंग्लिश वाले लिखो, sodium hydroxide, sodium hydroxide is also known as, sodium hydroxide is also known as, is also known as is also known as caustic soda, is also known as caustic soda, is also known as caustic soda, which is formed by, which is formed by the solution of NaCl, the solution of NaCl, ठीक है, सोडियम क्लोराइड लिखना, लेकिन solution of NaCl means sodium chloride, which is called brine, which is called brine. After, after combining a setup, after combining a setup of setup of electrode and electrolyte, electrode and electrolyte, where the electrode has anode and cathode charge, where the electrode, where the electrode has anode and cathode charged, anode and cathode charged, which are positive and negative charged, which are positive and negative charged, negative charged, ठीक है, लिखेंगे after the, after the process of electric decomposition, after the process of electric decomposition, which is also called, which is also called electrolysis, electrolysis, which is also called electrolysis, electrolysis process, electrolysis process, Electrode, electrode get charged, electrode get charged, electrodes get charged by inducing the current, by inducing the current, by inducing the current. After the reaction, after the reaction NaOH is formed, NaOH is formed, NaOH is formed below the cathode, below the cathode, below the cathode, and, and the hydrogen and chlorine, and the hydrogen and chlorine gases are removed out, gases are removed out from anode, from anode, sorry, sorry, hydrogen and chlorine बोले ना, हाँ, hydrogen and chlorine gases are removed out from cathode and anode, ये लिखना कैथोड एंड एनोड, क्योंकि कैथोड से निकलेगा हाइड्रोजन और एनोड से निकलेगा भाई कौन, क्लोरीन, ठीक है, which is also called chlor alkali process, which is also called chlor alkali process, chlor alkali process, ठीक है भाई। चलो आपका ये खत्म हो गया। अब मैं एनसीईआरटी के क्वेश्चन शुरू करता हूं, ठीक है। एनसीईआरटी के क्वेश्चन देख लो अब जल्दी जल्दी फटाफट, एनसीईआरटी के क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। हम्म, NCERT, NCERT science chapter acid base and salt.
मैंने ओटीपी भेजा था आपको। पेन वेरिफिकेशन।
चलिए बच्चों शुरू करते हैं, हम इसके एक्सरसाइज के क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। तो बच्चों आपको एक्सरसाइज के क्वेश्चन करने हैं सभी बच्चों को, ठीक है, एनसीईआरटी से, ठीक है, मैं करा रहा हूं सारे, आपको अपनी कॉपी में करने हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, ठीक है, लिखा है a solution turns red litmus into blue, तो इसका पीएच पेपर क्या हो सकता है भाई? रेड लिटमस को ब्लू में जो चेंज कर दे वो पहली बात वो है कौन? वो बेस है। वो कौन है? बेस। तो उसका नंबर सात से बड़ा होगा, उसका नंबर क्या होगा? सात से बड़ा होगा। तो यहाँ पे एक, चार, पाँच और दस, तो कौन सा ऑप्शन सही है? दस, बिल्कुल सही बात है। क्यों? क्योंकि भाई रेड को ब्लू में कौन कर सकता है? बेस, और बेस का पीएच क्या होता है? सात से बड़ा, तो वहाँ पे दस ऑप्शन है, टिक करेंगे। अच्छा, अब कह रहा है the solution react with crushed egg shell to give a gas that turns lime water milky, the solution contains. हाँ भाई, अब कह रहा है कि एक a solution react with crushed egg shell, भाई एग सेल अंडे के छिलके, पहली बात तो किसके बने होते हैं भाई? सी ए सी ओ थ्री के बने होते हैं, फर्स्ट चैप्टर में बात हो चुकी है इस बारे में, ठीक है। अब कह रहा है, cell to give a gas, उसको कौन सी गैस दी जाए जिसकी वजह से वो क्या हो जाए, लाइम वाटर जो है यानी कि चूने का पानी मिल्की हो जाए, चूने का पानी मिल्की हो जाए, तो बताओ वो सॉल्यूशन कौन सा है? तो पूछ रहा है बताइए वो सॉल्यूशन कौन सा है। A solution react with crushed eggs shell to give a gas, ठीक है, एक गैस निकालेगा जो चूने के पानी को मिल्की कर देगा। तो भाई चूनी के, चूने के पानी को मिल्की कौन करता है? पहले बात तो ये देखो, चूने का पानी क्या होता है? कुछ ये होता है सी ए ओ एच ट्वाइस, इसको मिल्की जो है कौन करता है? सी ओ टू करता है, ठीक है, मिल्की कौन करता है? सी ओ टू करता है। तो ये आगे आपका सी ए सी ओ थ्री बनेगा। अब ये पूछ क्या रहा है आपसे? हाँ भाई, तो कह रहा है कि सॉल्यूशन क्या हो सकता है, तो बस ठीक है भाई, इसमें सॉल्यूशन कौन सा बन सकता है जो मतलब हमारा क्या हो, बेस बना दे, तो कौन है इसमें? हाँ भाई एन ए सी एल नहीं है, एच सी एल नहीं है, तो बनेगा किससे? एन ए सी एल। हाँ, तो एन ए सी एल से बनेगा। तो यानी ऐसा प्रोडक्ट किससे बनेगा? एन ए सी एल से। क्यों बनेगा? क्योंकि एन ए सी एल ही एक ऐसा सॉल्ट है जिससे हम लोग भाई बेस के कैटेगरी तक पहुँच सकते हैं, एक वीक बेस बना सकते हैं। तो ये एन ए सी एल का कंटेंट है, ठीक है। चलिए थर्ड क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फोर्थ देखो, which one of the following type of medicine is used for treating indigestion. हाँ भाई, इनडाइजेशन में क्या लेना चाहिए? तो एंटासिड, यानी कि एंटासिड का मतलब क्या होता है बच्चों, जल्दी बता दो। एंटासिड का मतलब होता है, एंटासिड का मतलब होता है कि भाई प्रति अमल, मतलब उसके जैसे आप, आपको एसिडिटी हो जाती है तो इनो पी लेते हो, तो इनो क्यों पीते हो? क्योंकि वो एंटी एसिड है, जिसे हम लोग एंट एसिड बोलते हैं, ठीक है। चलिए अब देखते हैं, आगे देखते हैं, आगे देखते हैं।
एक मिनट बच्चों, इसका NaCl मत लगाना, सॉरी इसका ना HCl लगाना, क्योंकि एसिड होगा तभी, एसिड होगा तभी तो एसिड और बेस रिएक्शन करके गैस निकालेंगे, ठीक है, एसिड लगाना, ठीक है ना। तो इसका आंसर क्या होगा, HCl होगा, ठीक है। चलो कोई ये भी हमने कर लिया। अगला कह रहा है, जो क्या बोल रहा है, write, uh, write, uh, write word equation and then balance equation for the reaction. लो भाई, तो क्या है भाई ये, इसमें क्या दिक्कत हो गई, ये तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। कह रहा है डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड है विद जिंक, अरे यार तो ये क्वेश्चन भी नहीं होगा क्या। हम्म, देखो क्या कह रहा है, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड है, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड है H two S O four, और इसकी रिएक्शन करानी है जिंक से, ठीक है। तो भाई जेड एन आपको पता है ज्यादा रिएक्टिव होता है, इसको हटा देगा, ये हट जाएगा, Z N S O four, और गैस कौन सी निकलेगी, एच टू। बैलेंस कर दो, बैलेंस क्या करना है, बैलेंस करना है, नहीं करना, पहले से ही बैलेंस है। अगला क्या करा है, एच सी एल की रिएक्शन करानी है, एच सी एल की रिएक्शन करानी है मैग्नीशियम रिबन, मतलब मैग्नीशियम से, तो हो गया भाई। Mg ज्यादा ताकतवर है, हट, हटा देगा, H कमजोर है, हट जाएगा, तो Mg का प्लस टू, Cl का माइनस वन, एक इसके नीचे, दो इसके नीचे, MgCl2 hydrogen gas निकली। ये सारे क्वेश्चन मैं आपको फर्स्ट चैप्टर में करवा चुका हूं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब कह रहा है compound such as alcohol and glucose also contain hydrogen gas but not categorised as acid. ये बात शायद मैं आपको आपके टॉपिक में ही लिखवा चुका हूं कि भाई इनके अंदर एसिडिक, ये ग्लूकोज और अल्कोहल में एसिडिक बिहेवियर होते हुए भी क्यों नहीं शो करते, क्यों, क्योंकि मैंने क्या बताया था, क्योंकि जब इनको हम पानी में डिसॉल्व करते हैं, वाटर में डिसॉल्व करते हैं, जल में घोलते हैं, तो ये अपने में से H plus ion नहीं निकालते, और जब H plus ion निकालेंगे ही नहीं तो इसका मतलब ये एसिड नहीं है, ठीक है। तो यही इसका आंसर है, ये मैं पहले से आपको पहले लिखवा चुका हूँ। कह रहा डिस्टिल्ड वाटर इलेक्ट्रिसिटी फ्लो क्यों नहीं करता, ये भी आंसर लिखवा चुका हूं। क्यों नहीं करता भाई, क्योंकि उसमें कोई आयन होता ही नहीं, कोई चार्ज होता ही नहीं। अगला आठवां कह रहा है कि भाई एसिडिक बिहेवियर वाटर के बिना एब्सेंस क्यों होता है, क्योंकि मैंने बता दिया है कि वाटर के साथ मिलने के बाद ही वो हाइड्रोनियम आयन बनाता है जो एक एसिडिक कैरेक्टर देता है। अगर हाइड्रोनियम आयन नहीं बना पाएगा तो इस वजह से भाई क्या होगा, वाट, इस वजह से क्या होगा कि जो वाटर है वो, इस वजह से क्या होगा, जो एसिड है वो अपना एसिडिक नेचर नहीं दिखाएगा। तो ये सारे आंसर मैं पहले ही देखो आपको ऑलरेडी पहले से ही करवा चुका हूं मैं, ठीक है। आगे है, कह रहा है कि A B C D E, A B C D E, A B C D E ये, ठीक है। अब कह रहा है इसके पीएच दिया हुआ है, पीएच दिया हुआ है, ए का पीएच चार, इसका एक, इसका ग्यारह, इसका सात, इसका नौ, ठीक है। कह रहा बताओ पहला, कह रहा कौन न्यूट्रल है, पहला पूछा कौन न्यूट्रल है, तो भाई न्यूट्रल कौन है, जिसका सात होगा तो डी है, बी। अगला पूछा है स्ट्रांगली एल्कलाइन, स्ट्रांगली स्ट्रांगली एल्कलाइन, हिंदी में क्या बोलेंगे जल्दी बताओ? प्रबल क्षार। क्या बोलेंगे? प्रबल क्षार। भाई प्रबल क्षार इनमें से कौन है जिसका सबसे बड़ा नंबर होगा? 11, तो इसका मतलब सी। हाँ भाई सी क्या है? स्ट्रांगली एसिडिक, स्ट्रांगली एसिडिक मतलब प्रबल क्या होगा भाई? प्रबल अम्ल, प्रबल अम्ल। तो प्रबल अम्ल कितना है? प्रबल अम्ल मतलब जिसका सबसे छोटा नंबर होगा, तो क्या होना? बी। ठीक है, इसी तरीके से डी पूछा है, वीकली एसिड, कौन कमजोर एसिड है? वीक एसिड। हाँ भाई वीक एसिड, वीक एसिड मतलब जो 7 के आसपास बिल्कुल बहुत बड़ा नंबर हो। तो हाँ भाई देखो 7 से ऊपर के नंबर तो बेस होते हैं, हमें एसिड चाहिए, तो एसिड 1 और 4, तो 4 यानी कि यानी कौन होगा? ए। अब आता है ई, ई पूछा है वीक, वीक बेस यानी अल्कलाइन। हाँ भाई वीक बेस मतलब जो 7 के बिल-, अ, 7 से थोड़ा सा बड़ा होगा और सबसे ज्यादा से सबसे कम। हाँ भाई तो 11 से कम कौन है? 9, और 7 से ज्यादा कौन है? 9, तो यानी कि आ गया आंसर ई। इस तरीके से कैटेगराइज करना है। तो देखो कितना सिंपल था, 2 नंबर में 3 नंबर में आता है क्वेश्चन। अगला कह रहा है, हम्म, अब क्वेश्चन नंबर 10 कराऊँगा, पहले 11 कराता हूँ। कह रहा फ्रेश मिल्क यानी कि ताजे दूध का पीएच 6 होता है, ताजे दूध का पीएच 6 होता है। How do you think the pH will change as it turns into the curd, explain yourself. हाँ भाई तो कह रहा है कि आप क्या मानते हो कि जब ये दू-, अ, दूध से दही बनता है तो क्या इसका पीएच कम होता है या बढ़ता है, क्या होता है, कैसे चेंज होता है? तो हमारा आंसर है हाँ जी, इसका पीएच क्या होता है, कम होता है। क्यों? क्योंकि जब को-, अ, क्योंकि, क्योंकि ऐसे, अ, क्योंकि जब, अ, हम्म, हाँ ये बोल सकते हैं हम, क्योंकि मिल्क, क्योंकि मिल्क जब कर्ड में मतलब दही में चेंज होता है, जब मिल्क दही में चेंज होता है, दूध दही में चेंज होता है, तो प्यारे बच्चों दूध के अंदर एक एसिड होता है, लैक्टिक एसिड। कौन सा एसिड होता है? Lactic acid. और आपको अच्छे से पता है लैक्टिक एसिड, एसिड वर्ड लग गया तो इसका मतलब पीएच क्या होगा, कम होगा। और जब यही मिल्क दही की तरफ कन्वर्ट होना शुरू होता है, कर्ड की तरफ कन्वर्ट होना शुरू होता है, तो लैक्टिक एसिड बढ़ना शुरू हो जाता है। लैक्टिक एसिड क्या हो जाता है, बढ़ना शुरू हो जाता है, इंक्रीज होना शुरू हो जाता है। और जब लैक्टिक एसिड बढ़ेगा तो नेचर अपने आप कैसा हो जाएगा, एसिडिक। इसलिए दही जो होता है वो जैसे जैसे पुराना होना शुरू होता है वैसे वैसे उतना ही ज्यादा क्या हो जाता है, खट्टा हो जाता है। तो इसका मतलब हम ये मान सकते हैं कि अगर फ्रेश मिल्क का पीएच 6 है तो कर्ड का इससे थोड़ा कम होगा, यानी 5 के आसपास होगा। ठीक है, तो इसने ये बोला, ये हमें लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12, a milkman adds a very small amount of baking soda to fresh milk. कह रहा है एक दूध, दूध बेचने वाला इंसान जो है वो ताजे दूध में थोड़ा सा बेकिंग सोडा मिला देता है, ठीक है, थोड़ा सा बेकिंग सोडा मिला देता है। तो बताइए why does the shift the pH of fresh milk from six to alkaline. हाँ भाई, कह रहा है कि जब इस ताजे दूध में हम बेकिंग सोडा मिला देते हैं तो पीएच 6 से थोड़ा बढ़ जाता है, 6.5 हो जाता है, ठीक है, 6.5 हो जाता है या, या 7.5 हो जाता है, इतना हो जाता है, बढ़ जाता है, एल्कलाइन की तरफ चला जाता है। तो क्यों? क्योंकि बेकिंग सोडा, क्योंकि बेकिंग सोडा का खुद नेचर कैसा है, बेसिक है। बेकिंग सोडा का खुद का नेचर कैसा है, बेसिक। और जब वो दूध में मिलता है तो उसके क्या करता है, एसिडिक कैरेक्टर को कम करना शुरू कर देता है और बेसिक कैरेक्टर को बढ़ाना शुरू कर देता है। इस वजह से फ्रेश मिल्क का पीएच बढ़कर एल्कलाइन की तरफ चला जाता है, क्षार की तरफ चला जाता है। ठीक है बच्चों, देखो ये सारे आंसर मैं बता रहा हूं आपको, लिखना है कॉपी में ये, ठीक। इसी का सेकंड पार्ट क्या पूछा है, why does the milk take long time to set a curd. हाँ कह रहा भाई इस तरह का दूध, मतलब बेकिंग सोडा मिला हुआ दूध दही जमने में ज्यादा समय क्यों लेता है? अभी अभी बताया मैंने क्या कि भाई मिल्क से कर्ड में, दूध से दही में कन्वर्ट किसकी वजह से होता है, लैक्टिक एसिड की वजह से, क्योंकि लैक्टिक एसिड बढ़ेगा तो वो अपने आप दही में कन्वर्ट होगा। लेकिन जब आप उसमें बेकिंग सोडा मिला दोगे तो आपने तो मिल्क का नेचर कैसा कर दिया, एसिड से बेसिक कर दिया। और जब आप एक बेसिक चीज को, और जब आप एक बेसिक चीज को कहां पे लेके जाना चाहते हो, एसिडिक में, क्योंकि अब ऐसा थोड़ी है कि दूध को आपने बेसिक कर दिया तो दही भी बेसिक नेचर का होगा, दही तो हर हाल में कैसा रहेगा, एसिडिक नेचर का ही रहेगा। तो इस वजह से बेसिक से उसको अब एसिडिक तक पहुंचना है, तो इसलिए वो क्या करता है, ज्यादा टाइम ले लेता है, क्योंकि जो बेकिंग सोडा वाला दूध है, क्योंकि जो बेकिंग सोडा वाला जो दूध है उसको अपने बेसिक नेचर से एसिडिक नेचर तक पहुंचना पड़ता है, क्या बनने के लिए, दही बनने के लिए। इस वजह से बच्चों वो ज्यादा टाइम, अ, लेता है क्या, दही बनने में। और अगर आप बेकिंग सोडा ना डालो तो भाई वो और पहले दही बन जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस को मॉइस्चर प्रूफ कंटेनर में क्यों रखते हैं? क्योंकि मैंने बता दिया है, क्योंकि भाई मॉइस्चर प्रूफ कंटेनर में इसलिए रखते हैं क्योंकि उसका एक पार्टिकल को अपने में सिर्फ डेढ़ पानी एब्जॉर्ब करना होता है और वो हवा के नमी से भी उसको मिल सकता है, इस वजह से उसको मॉइस्ट प्रूफ कंटेनर में रखा जाता है। और अगर आपको पता ही है, और अगर उसने जरा सा भी पानी एब्जॉर्ब कर लिया, किसने, पीओपी ने, तो तुरंत सेट हो जाएगा और बहुत ज्यादा मजबूत हो जाएगा, फिर उसे कन्वर्ट करना थोड़ा क्या हो जाता है, मुश्किल। चलिए, what is the natural, naturalisation reaction, बताया तो था कि जब दोनों स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस हो या जब दोनों वीक एसिड वीक बेस हो, तो ऐसे में जो भी हमारे पास सॉल्ट आता है वो न्यूट्रल कैरेक्टर का आता है, जिसे हम न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन कहते हैं। अगला, give two important uses of washing soda and baking soda. तो बता दो भाई, वॉशिंग सोडा कपड़े धोने में और फैक्ट्रियों में, ठीक है, बेकिंग सोडा खाने में, कि, है ना, केक वगैरह बनाने में, भाई, अ, स्वीट को स्पंजी बनाने में, तो ये सारी चीजें, ठीक है।
हाँ ग्यारह, दसवां क्वेश्चन देखो, दसवां क्वेश्चन में क्या कह रहा है, कह रहा है equal length of magnesium ribbon. हमने भाई मैग्नीशियम रिबन लिया और ए-, एक टेस्ट ट्यूब लिया ए, एक टेस्ट ट्यूब लिया बी, और hydrochloric acid is added to the test tube A. ये लो देखो यहां पे कराता हूं मैं, यहां देखना क्वेश्चन नंबर दस, बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई। एक टेस्ट ट्यूब ये है, एक टेस्ट ट्यूब ये है, ये टेस्ट ट्यूब ए है, ये टेस्ट ट्यूब बी है। इसमें हमने मैग्नीशियम रिबन डाला, इसमें भी हमने मैग्नीशियम रिबन डाला, दोनों कौन है? ये मैग्नीशियम रिबन है, मैग्नीशियम रिबन है। कह रहा है ए, हाँ भाई, हम्म, ए वाले में हमने कौन सा एसिड डाला है? एच सी एल। और कह रहा है बी वाले में हमने कौन सा एसिड डाला है? बी वाले में हमने C S three C double O H, इसको कहते हैं एथनोइक एसिड। क्या कहते हैं? एथेनोइक एसिड, ठीक है, एथेनोइक अम्ल। और ये एच सी एल को तो पता ही है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। जो जो बोल रहा वही कर रहे हैं अभी हम। कह रहा है ए में ये वाला एसिड डाल दो, बी में ये वाला एसिड डाल दो, ठीक है जी डाल दिया। आगे बोल रहा है, कह रहा amount and concentration taken for both the acid are same. अच्छा, अगर ये हमने मान लो, अ, बीस एम एल लिया है तो ये भी हमने बीस एम एल ही लिया है, ठीक है। ये हमने अगर, अ, ज-, इस, जितनी इसकी कंसंट्रेशन है उतनी ही इसकी भी कंसंट्रेशन है, मतलब दोनों की कंसंट्रेशन क्या है? बिल्कुल सेम। सांद्रता क्या है? सेम। और क्या होती है सांद्रता, ये मैं चैप्टर की शुरुआत में पढ़ा चुका हूं, तो मेरे से ये अब कोई नहीं पूछेगा कि सांद्रता क्या होती है। जिसको नहीं पता वो वीडियो में जाके फिर से देखें, ठीक है। आगे क्या पूछा है, कह रहा तो बताओ किस टेस्ट ट्यूब में, किस टेस्ट ट्यूब में ज्यादा अमाउंट में वो निकलेगा, मतलब हाइड्रोजन गैस निकलेगी, जल्दी बताओ। ज्यादा फिज निकलेगी, ज्यादा वो निकलेगी, जल्दी बता दो मेरे को फटाफट इसका आंसर, जल्दी दिमाग में लगा लो, सोच लो और मुझे इसका आंसर बता दो फटाफट, बता दो। हम्म, अरे देखो मैंने क्या बताया, पहली बात तो ये देखो ये एसिड कौन सा है? एच सी एल। ये एसिड कौन सा है? C S three C double O H. जब मैंने आपको स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक एसिड पढ़ाया था तो याद है आपको कि भाई एच सी एल को कहां पे लिखा था मैंने? स्ट्रॉन्ग एसिड में। और एथेनोइक एसिड को कहां पे लिखा था मैंने? वीक एसिड में लिखा था कि नहीं लिखा था? अरे तो सिंपल सी बात है, जब एसिड स्ट्रांग होगा तो हाइड्रोजन गैस ज्यादा निकालेगा कि नहीं निकालेगा, है? और जब भाई एसिड वीक होगा तो भाई हाइड्रोजन गैस क्या निकालेगा? कम निकालेगा। और जब ये हाइड्रोजन गैस ज्यादा निकाल रहा है तो ऑब्वियस सी बात है ना कि ये ज्यादा फिज निकालेगा। फिज का मतलब क्या होता है? गैस निकलना। तो ज्यादा गैस किसमें से निकलेगी? एच सी एल वाले में से, क्योंकि दोनों में से एच सी एल वाला जो है वो स्ट्रॉन्ग एसिड है और C S three C double O H वाला क्या है? एक वीक एसिड है। इस वजह से हमारे, हमारे पास जो ज्यादा फिज निकलेगी वो किसमें से निकलेगी? एच सी एल वाले कंटेनर से, मतलब टेस्ट ट्यूब ए से। किसमें से निकलेगा? टेस्ट ट्यूब ए से। तो बच्चों देखो इतने सिंपल सिंपल प्रैक्टिकल आपके सामने आएंगे और ये तीन तीन नंबर के प्रैक्टिकल हैं, ये फ्री फोकट के नंबर, ठीक है। और इनमें देख लो एक भी ऐसी चीज नहीं है जो मैंने पढ़ाई नहीं आपको, ठीक है। हाँ अब कुछ रह गया? क्वेश्चन नंबर दस, करा दिया, बाकी सारे क्वेश्चन तो मैंने करवा ही दिए थे, ठीक है। हाँ तो देख लो, अभी भी मैंने जितने भी क्वेश्चन आप लोगों को आज करवाए हैं उसमें मोस्टली क्वेश्चन तो मैं पहले ही करवा चुका था, जैसे कि वो अल्कोहल वाला, एसिड वाला, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन वगैरह सब तो मैं पहले ही करवा चुका हूं। तो बच्चों कुछ भी नया नहीं क्वेश्चन बचेगा, क्योंकि मैंने आपको पहले ही कहा था कि मैं सारी चीजें ए टू जेड कराता हुआ चलूंगा साथ ही साथ। फिर भी आप लोग अब ये जो आज क्लास हुई है इसको देखना, क्वेश्चन आंसर लिखना, ठीक है, और सारे के सारे क्वेश्चन आंसर लिख के मुझे भाई सेंड कर देना, ठीक है, क्योंकि आंसर तो मैं पहले बता चुका हूं, तो चेक करने की जरूरत तो है नहीं मुझे कि हाँ भाई आंसर क्या होगा। आंसर तो पहले ही बता दिया मैंने, सबके एक एक क्वेश्चन के आंसर बता दिए। तो आपको बस कॉपी में अच्छे से नोट करना है ताकि इन फ्यूचर जब आप लोग इसकी पढ़ाई करो तो तुरंत रिवाइज हो सके, ठीक है। चलो तो आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं। सेकंड चैप्टर हमारा खत्म हो गया। नेक्स्ट टाइम की क्लास में सिक्स्थ चैप्टर शुरू करूंगा भाई, लाइफ प्रोसेस, हिंदी में जैव प्रक्रम। और बच्चों ये जो है चैप्टर आपको बहुत ही बेनिफिशियल रहेगा और बायो का सबसे लंबा और सबसे महंगा चैप्टर मान लो, यानी सबसे ज्यादा ये एग्जाम में आता है, पूछा जाता है, ठीक है, बायोलॉजी के सेक्शन में, ठीक है ना, बायोलॉजी के सेक्शन में सबसे ज्यादा इसी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इसी से सवाल आते हैं। तो बच्चों इस चैप्टर को बहुत अच्छे से सीखेंगे। नेक्स्ट क्लास में सिक्स चैप्टर शुरू करूंगा और आज की क्लास में इस वीडियो के साथ भाई मैं आपको एसएसटी का सिलेबस वाला वीडियो भी भेजूंगा, तो दोनों देख लीजिएगा। बाकी हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे, ठीक है।